दोस्तों अगर आप Union Bank of India के customer हैं और Union Bank की WhatsApp Banking को de-register करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए हैं अगर आप WhatsApp Banking को de-register करना चाहते हैं तो वीडियो को skip कर करके ना देखें वीडियो skip करने से आपको समझ में नहीं आएगा अगर वीडियो काम का लगे तो लाइक और शियर जरू करें WhatsApp Banking को de-register करने के लिए हाई टाइप करके send बेटन पर क्लिक करें इस्क्रीन पर आपको दो अप्शन नज़र आ रहा हैं आपको login with amp in पर क्लिक करना है login बटन पर क्लिक करने पर आपको एक link रिसीव होगा आपको authenticate mpin पर क्लिक करना है mpin एंटर करके submit बटन पर क्लिक करें resume to uv connect पर क्लिक करें अब आपको main menu पर क्लिक करना है इस्क्रीन पर आपको कई option शो हो रहा है आपको सबसे last के option account settings को select करके send बटन पर क्लिक करना है अब account settings पर क्लिक करें account settings में आपको fifth option deregister को select करके send बटन पर क्लिक करना है अब आपको स्क्रीन पर एक question शो हो रहा है क्या आप uv connect को deregister करना चाहते हैं अगर deregister करना चाहते हैं तो yes बटन पर क्लिक करें yes बटन पर क्लिक करते ही WhatsApp banking deregister हो जाएगी वीडियो अच्छा लगा है तो like को share जरू करें पर क्या है झाल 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 झाल